बटेंगे तो कटेंगे। ये जो आ, आ, उन्होंने एक स्लोगन दिया, लोगों को समझाने की कोशिश की, सनातनियों को यूनाइट करने की कोशिश की, आप बलात्कारियों का डीएनए आप बता रहे हैं, तो ये जो एग्रेसिवली स्टेटमेंट हैं ये बता रहे हैं कि योगी आदित्यनाथ ने इन 10 सीटों की कमान अपने हाथों में ली है। और जाहिर तौर पर एक बात मान के चलिएगा कि योगी आदित्यनाथ गेम चेंजर है। योगी आदित्यनाथ एक ऐसी शख्सियत है जो कोई नहीं कर सकता वो वो कर सकते हैं। आप अगर बाप जुर्म करता है, आप बेटे या परिवार के आप घर को गिरा देना बुलडोजर से लॉजिकल नहीं। लेकिन ये भी समझना होगा कि उत्तर प्रदेश हो या देश के किसी भी कोने में, अगर आपको अपराध को कम करना है या अपराध को खत्म करना है, अपराधियों पर काबू पाना है, तो आपको कहीं ना कहीं एक खौफ होना चाहिए कि आखिर किस बेगुनाह का घर गिराया गया है। और सुप्रीम कोर्ट ने जो कहा है वो लॉजिकल टिप्पणी है, लेकिन उत्तर प्रदेश सरकार का अपना स्टैंड है। वो सीधे तौर पर ये कह रहे हैं कि हम किसी अपराधी का घर नहीं गिरा रहे, अपराधी है या नहीं ये तय करने का काम कोर्ट का है, लेकिन निर्माण जो हुए हैं वो निर्माण में अवैध है या वैध है ये तय करने का काम हमारी जो अथॉरिटीज हैं, प्राधिकरण हैं, निगम हैं, ये सारे जो रेवेन्यू के अधिकारी हैं, ये सारे लोग तय करते हैं। उत्तर प्रदेश में अगर आप कंपैरेटिवली आप जो है क्राइम रेट देखिए, एनसीआरबी के आप डेटा देखिए, आप, आप अपने आप एक चीज आपको महसूस होगा कि देखिए अवैध जमीनों पर कब्जे, भूमाफियाओं का जो एक समय बाढ़ थी उसमें कहीं ना कहीं कमी आई है। तो उस लिहाज से तो आप एक बात समझेंगे कि आ, अगर आप आध्यात्मिक हो तो भी आप देखिए, भगवान राम ने भी उस समय रामचरितमानस में भी कहा गया है कि भय बिन होए न प्रीत। तो जब तक डर नहीं होगा तब तक कोई रूल्स एंड रेगुलेशन के साथ नहीं चलेगा।
यूपी में विधानसभा की 10 सीटों पर उपचुनाव होने हैं। ऐसे में यहाँ पर चुनावी जंग को लेकर जमीन पूरी तरीके से तैयार हो चुकी है। मायावती जो अब तक उपचुनाव से दूरी बनाए रखती थी, वो भी इस बार मैदान में दिखाई देने वाली है। वहीं cm yogiadityanath और akhilesh yadav के बीच वार पलटवार देखने को मिल रहा है और इसमें सबसे ज्यादा चर्चा और मुद्दे कोई दो वो बने हुए हैं, जो है डीएनए और वो है बुलडोजर। ऐसे में उपचुनाव को लेकर और डीएनए और बुलडोजर को लेकर हम बात करेंगे वरिष्ठ पत्रकार ब्रजेश श्रीवास्तव सर से। सर, सबसे पहले बहुत बहुत स्वागत है हमारे शो में आपका।
Thank you. देखिए, जो तमाम बुनियादी मुद्दे हैं, आप लोग जिसकी बात कर रहे हैं, आप डीएनए की बात कर रहे हैं, आप बुलडोजर की बात कर रहे हैं, इस वक्त जो राजनीति में सबसे ज़्यादा चर्चा बुलडोजर को लेकर के हो रही है। अखिलेश यादव बुलडोजर को लेकर के योगी आदित्यनाथ पर सीधे तौर पर वार कर रहे हैं, कह रहे हैं कि अब बुलडोजर का रुख अब गोरखपुर की तरफ होगा, तो वहीं दूसरी तरफ योगी आदित्यनाथ अटैक कर रहे हैं। सवाल समझना होगा कि सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणी और उस पर राजनीतिक जो छींटाकशी है, इसके अपने मायने क्या हैं। देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने जो कहा वो बिल्कुल शत प्रतिशत सत्य है कि आप अगर किसी बेटे ने जुर्म किया है, आप उसके बाप का घर गिरा देना, ये लॉजिकल नहीं है, बिल्कुल लॉजिकल नहीं है। आप अगर बाप जुर्म करता है, आप बेटे या परिवार के आप घर को गिरा देना बुलडोजर से लॉजिकल नहीं। लेकिन ये भी समझना होगा कि उत्तर प्रदेश हो या देश के किसी भी कोने में, अगर आपको अपराध को कम करना है या अपराध को खत्म करना है, अपराधियों पर काबू पाना है, तो आपको कहीं ना कहीं एक खौफ होना चाहिए, एक डर होना चाहिए, खास करके उन माँ बाप के उसमें या परिवार को डर होना चाहिए कि अगर मेरे बेटे ने कुछ गलत किया, मेरे भाई ने कुछ गलत किया, तो उसका खामियाजा पूरे परिवार को भुगतना पड़ेगा। ये भी एक डर है। तो अब आप इन दोनों के बीच में जिस तरह की राजनीति हो रही है, बुलडोजर को लेकर के लगातार अटैक हो रहा है। अब देखिए, अगर अयोध्या में जो बलात्कार का आरोपी समाजवादी पार्टी का एक नेता निकला जो है, उसके रिसोर्ट्स पर बुलडोजर चलाया गया, अखिलेश यादव ने टिप्पणी की, जमीयत सुप्रीम कोर्ट चली गई, कहा गया कि गरीब और बेगुनाहों का घर गिराया जा रहा है। लेकिन सवाल ये है कि कोई भी ये बताए कि आखिर किस बेगुनाह का घर गिराया गया है। और सुप्रीम कोर्ट ने जो कहा है वो लॉजिकल टिप्पणी है, लेकिन उत्तर प्रदेश सरकार का अपना स्टैंड है, वो सीधे तौर पर ये कह रहे हैं कि हम किसी अपराधी का घर नहीं गिरा रहे, अपराधी है या नहीं ये तय करने का काम कोर्ट का है, लेकिन निर्माण जो हुए हैं वो निर्माण में अवैध है या वैध है ये तय करने का काम हमारी जो अथॉरिटीज हैं, प्राधिकरण हैं, निगम हैं, ये सारे जो रेवेन्यू के अधिकारी हैं, ये सारे लोग तय करते हैं कि वो अवैध है अवैध है।
ठीक है, मैं आपको यहाँ पर रोकना चाहूँगी। सबसे पहले जिस तरीके से आपने बोला कि बुलडोज़र को लेकर एक तरीके से उत्तर प्रदेश की जो स्टेट गवर्नमेंट है वो लोगों में खौफ डालना चाहती है। अगर आप लोग कोई भी जुर्म करते हैं तो आप जो जो आ, जो भी जुर्म करते हैं तो उसका खामियाजा आपके परिवार को, कि कहीं ना कहीं कोई कितना भी बड़ा क्राइम कर रहा हो वो अपने परिवार से प्यार करता है, ये ठीक है।
लोगों में नहीं, लोगों में नहीं, इसको आ, बिल्कुल।
लेकिन इस बीच सवाल विपक्ष ये भी उठा रहा है कि आपका जो बुलडोजर चलता है ये पर्टिकुलर कुछ लोगों पे चलता है, कि मुसलमानों पे चलता है, लेकिन वहीं अगर कोई आपकी ही पार्टी का होता है, क्राइम करता है, और उन्नाव जैसी घटना जो हुई थी उसमें लेकर जब बुलडोजर नहीं चला तो उस पर सवाल उठ जाते हैं कि क्या आपका जो बुलडोजर है वो पक्ष विपक्ष ये सब चीज़ें देख के बुलडोजर चलाया जा रहा है, क्योंकि ये भी बहुत बड़ा मुद्दा है और जिस तरीके से जूही भी लगातार इन चीज़ों को कवरेज कर रही हैं, तो ये सबसे बड़ा सवाल है जिसका मुझे जवाब चाहिए आपसे।
जो ही आपका कोई सवाल दोनों एक साथ में कंबाइंड आंसर करता।
आ, एक सवाल ये कि अभी जैसे आपने एक बात कही कि सिर्फ अवैध निर्माण पर, तो वो अवैध निर्माण से विपक्ष के ही लोगों में क्यों दिखता है? मतलब बीजेपी देखा जाए तो उन्नाव रेप का रेप केस है, आईआईटी बीएचयू, यहाँ पे तो कहीं पे बुलडोजर दिखा ही नहीं, क्यों?
देखिए, सबसे बड़ी बात है, एक सवाल का जवाब दीजिए। हर बुखार की एक ही दवा होती है या हर मर्ज की केवल एक ही दवा होती है? सवाल ये नहीं है, सवाल ये है कि देखिए, राजनीतिक चश्मे से अगर आप देखेंगे तो आप ज़ाहिर तौर पर हर एक के सवाल हैं और हर एक के जवाब भी हैं। अगर आप जो है सपा का स्टैंड देखोगे तो वो अपनी तरीके उनको लगता है कि सिर्फ हमारे नेताओं पर चलता है। कुछ जमीयत या दूसरे अन्य जो कट्टरवादी संगठन है उनको लगता है कि सिर्फ हमारे नेताओं पर चलता है। अगर आप जो है बीजेपी से बात करो वो कहती है अपराधियों पर चलता है, या फिर जो है जो जिन्होंने अवैध निर्माण किया, अवैध संपत्तियां अर्जित की, उन पर चलता है। सवाल ये नहीं है, सवाल ये है कि इसका इम्पैक्ट क्या है। उत्तर प्रदेश में अगर आप कंपैरेटिवली आप जो है क्राइम रेट देखिए, एनसीआरबी के आप डेटा देखिए, आप, आप अपने आप एक चीज़ आपको महसूस होगा कि देखिए अवैध जमीनों पर कब्जे, भूमाफियाओं का जो एक समय बाढ़ थी उसमें कहीं ना कहीं कमी आई है। तो उस लिहाज से तो आप एक बात समझेंगे कि आ, अगर आप आध्यात्मिक हो तो भी आप देखिए, भगवान राम ने भी उस समय रामचरितमानस में भी कहा गया है कि भय बिन होए न प्रीत। तो जब तक डर नहीं होगा तब तक कोई रूल्स एंड रेगुलेशन के साथ नहीं चलेगा। तो मुझे लगता है डर कायम, और अपराधी से अगर आप ये पूछोगे, देखिए ये आप इसके दोनों अलग-अलग पहलू हैं। अगर आप ह्यूमन राइट्स की बात करो तो आप किसी को डांट करके भी बात नहीं कर सकते, किसी से झापड़ भी नहीं मार सकते, लेकिन क्या इस तरीके से क्राइम कंट्रोल हुआ? नहीं हुआ। तो अपराध और अपराधियों पर दोनों को खौफ होगा। जब अपराध का खात्मा तब होगा जब अपराधियों पर खौफ होगा। अपराध का खात्मा तब होगा जब लॉ एंड ऑर्डर आपका मेंटेन होगा। लॉ एंड ऑर्डर कब मेंटेन होगा? जब आपका रसूख कायम होगा, आपका इकबाल कायम होगा। अगर पुलिस का इकबाल कायम होगा तब जाकर के अपराधी खौफ खाएगा और अपराध करने से पहले सौ बार सोचेगा। क्यों एक, एक अगर बलात्कार पर हो या फिर जो है किसी जघन्य अपराध पर सब सख्त से सख्त सजा क्यों दी जाती है? उसके पीछे वजह यह होती है कि जब एक व्यक्ति को फांसी पर लटका दोगे तो दूसरा व्यक्ति उस तरह का अपराध करने से पहले सौ बार सोचेगा। यही तो जस्टिस का नियम है। तो बुलडोजर राजनीति का नहीं, बल्कि आपको यह समझना होगा कि अगर अपराधी कभी किसी जमात का, किसी सियासी जो है बिरादरी का होता ही नहीं है, अपराधी सिर्फ अपराधी होता है, और यह हर किसी को समझना होगा। लेकिन राजनीति है तो राजनीतिक चश्मे से देखा भी जाएगा, राजनीतिक तरीके से उस पर टिप्पणियां भी होंगी, आरोप प्रत्यारोप भी लगेंगे। तो समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव वो अपने स्टैंड पर एक तरह से कायम है। योगी आदित्यनाथ ने जो आज अटैक किया कि बुलडोजर जैसी जिसकी शख्सियत होगी, जिसके अंदर बुलडोजर जैसा जो है स्ट्रांगनेस होगी, वो ही बुलडोजर का प्रयोग कर सकता। वो लोग क्या बुलडोजर का प्रयोग करेंगे जो अपराधियों के आगे घुटने टेकते थे। ये नजीर भी है। आप देखिए, इसी उत्तर प्रदेश से आप देखिए माफिया राज कैसे खत्म हुए। इसी उत्तर प्रदेश में बुलडोजर चले ना, वो चाहे अतीक अहमद हो, अशरफ हो, मुख्तार अंसारी हो, कोई भी हो, एक्स वाई जेड, ये तमाम अपराधियों के घरों पर बुलडोजर चले, उनके अवैध निर्माणों पर बुलडोजर चले और उस बुलडोजर से असर क्या हुआ? आज उन्हीं की जमीन पर जहां बुलडोजर चले, आज वहीं पर गरीबों के लिए आवास बनाए जा रहे हैं। क्या आपको लगता नहीं है कि आ, अगर किसी व्यक्ति ने गलत तरीके से संपत्तियां कमाई हैं, गलत तरीके से बेगुनाहों को जो है उनकी जमीनों पर कब्जे किए हैं, तो क्या उन जमीनों अवैध ढंग से अवैध निर्माणों पर बुलडोजर नहीं चलना चाहिए? भाई उसमें प्रॉब्लम क्या है किसी को? सवाल यह है कि सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन का वायलेशन नहीं होना चाहिए। इसमें कोई शक नहीं है कि आप केवल अपराध के आधार पर बुलडोजर चलाने वाले आप कौन होते हैं? भाई जुडिशियल इसके लिए जुडिशली है, जुडिशली तय करेगी आप अपराधियों के नहीं हो। जब तक अपराध सिद्ध नहीं तब तक तो आप आरोपी हो ना, तब तक तो आप अपराधी नहीं हो ना। ऐसे तो आरोप तो रोज किसी पर भी लगते हैं, मेरे ऊपर भी लग जाए, आपके ऊपर भी लग जाए, लेकिन इस आधार पर कि अवैध निर्माण हुए हैं, अवैध निर्माण किए जा रहे हैं, अवैध कब्जे किए जा रहे हैं, वहां पर बुलडोजर चलाना अथॉरिटीज का हक है। अब उस पर कितनी भी सियासत कर लीजिए।
जैसे देखा जाए अखिलेश यादव हमेशा से बुलडोज़र एक्शन को लेकर के अ, एक तरह से ये कहते रहे कि बुलडोज़र एक्शन बंद कर देना चाहिए, सिर्फ जो है आरोपियों पर चल रहा है लेकिन बीजेपी के नेताओं पर नहीं चल रहा है, इस तरह से कई उन्होंने बयान दिए। लेकिन आज ये बयान जिस तरह से देखा जाए बोलते थे कि बुलडो एक्श, बुलडोज़र एक्शन बंद कर देना चाहिए क्योंकि गरीबों गरीब लोग जो हैं उनको बहुत दिक्कतें हो रही हैं, अपराधी पर चलना चाहिए ना कि उनके परिवार वालों को किसी भी तरह की ठोस। लेकिन आज जो अखिलेश ने एक बयान दिया कि विधानसभा में अगर हम जीते तो फिर हम ये बुलडोज़र गोरखपुर में चलाएंगे,
यही राजनीति है, मैं यही कहना चाह रहा हूं।
है ना? ये बहुत बड़ा बयान, मतलब तो अब आप अखिलेश यादव क्या इस बुलडोज़र को छीनना चाह रहे हैं,
बिल्कुल बात यह है कि अब आप समझिए, अभी अभी आप ये कह रहे थे बुलडोजर चलाना गलत है, अब आप राजनीतिक मायने पर कह रहे हैं कि गोरखपुर की तरफ बुलडोजर चलेगा, तो बुलडोजर तो चलेगा ना, किस आधार पर चलेगा?
खत्म करने की जगह आप छीनेंगे?
अगर अब गलत है तो तब गलत क्यों नहीं होगा? तो देखिए, मैंने पहले भी कहा कि ये राजनीति है, आप इसे राजनीतिक चश्मे से ही देखेंगे तब तक ठीक है, क्योंकि राजनीति में सही और गलत कुछ होता नहीं है। आप जिस स्टैंड पर खड़े होते हो वो सही होता है और आपके सामने जो होता है वो गलत होता है। राजनीति को इसी चश्मे से देखा जाए, क्योंकि आज की राजनीति में आप आइडियोलॉजी ढूंढें, आपकी राजनीति में सुचिता ढूंढें, ईमानदारी ढूंढें, सच्चाई ढूंढें, तो बहुत मुश्किल है ये सब कुछ ढूंढना। इसलिए राजनीति को राजनीति की तरह चलने दीजिए। लेकिन एक बात बिल्कुल तय है कि अपराधियों में खौफ होना बेहद ज़रूरी है। वो खौफ चाहे एनकाउंटर के जरिए हो, चाहे आपका बुलडोजर के जरिए हो, या फिर पुलिस अपना रसूख, अपना इकबाल कायम करे, तत्परता के साथ कार्रवाई करे और मामले को कोर्ट तक जितनी जल्द से जल्द पहुंचाए, अपराधियों को जल्द से जल्द सजा हो, तब खौफ पैदा होगा।
मेरा सवाल ये है कि जिस तरीके से उपचुनाव आ रहे हैं और ऐसे में अपर्णा यादव जिस 2022 में बीजेपी में गई और इतने लंबे समय तक लोकसभा चुनाव में भी उन्हें कोई बड़ा पद नहीं दिया गया, अब महिला चुनाव आयोग का उपाध्यक्ष उन्हें बना दिया गया है, तो कहीं ना कहीं उपचुनाव को देखते हुए कि चलो अपर्णा यादव को कुछ दे दिया जाए, या फिर उन्हें डर था क्योंकि खबरें ये थी कि वो सपा में वापस भी जा सकती हैं, कि लगातार ये मीडिया में खबरें चल रही थी, तो अचानक से अपर्णा यादव पर बीजेपी की इस मेहरबानी को आप कैसे देखते हैं?
देखिए, मेहरबानी आप बीजेपी के साथ जुड़े हुए वो तमाम नेता, वो तमाम लोग जो अलग-अलग पार्टियों से आए, उन्हें किसी न किसी तरीके से बीजेपी ने ओबलाइज किया। लेकिन 2022 से 2024 तक हर बार जब भी चुनाव आया, कोई उपचुनाव आया, हर बार चर्चाएँ रहीं कि अपर्णा यादव को टिकट मिल सकता है, अपर्णा यादव को लोकसभा का मिल सकता है, विधानसभा का मिल सकता है, उपचुनाव का मिल सकता है, लेकिन नहीं मिला। इसको लेकर समाजवादी पार्टी की तरफ से भी कटाक्ष किया गया कई बार जो है कि उन्होंने झुंझुना पकड़ाया था और अब अपर्णा कहीं की नहीं रही, ना यहाँ की रही ना यहाँ। कुछ समाजवादी पार्टी के नेताओं के बयान आए कि घर वापसी कर लो इज्जत के साथ, तो इस तरह की तमाम चीज़ें ट्रोल भी हो रही थी अपर्णा यादव। अपर्णा यादव लगातार केंद्र के नेताओं से लेकर राज्य के नेताओं तक से मिलती हैं। योगी आदित्यनाथ की बेहद करीबी मानी जाती हैं अपर्णा यादव। आज महिला आयोग की उपाध्यक्ष उनको बनाया गया है। जाहिर तौर पर जिस तरह की अपर्णा यादव की शख्सियत है, देखिए, as a social volunteer, as a social worker, गौरक्षा से जुड़ी हुई, ये तमाम ऐसी क्वालिटी हैं जो अपर्णा यादव को एक तरह से सोशल वर्किंग की तरफ आगे लेकर के जाती है। और जिस तरह की उनकी शख्सियत है, वो बेबाक तरीके से अपनी बात रखती हैं। तो ऐसे में महिला आयोग के जरिए जोड़ करके बीजेपी ने एक तीर से दो शिकार किए हैं। एक तरफ गौर करने वाली बात है कि महिला आयोग में 11 ओबीसी महिलाओं को जोड़ा गया है। आप सोचिए, वो प्रियंका मौर्य जो लड़की हूं लड़ सकती हूं, उसे भी महिला आयोग का सदस्य बनाया गया। यानी जो कांग्रेस के पोस्टर गर्ल थी कि लड़की हूं लड़ सकती हूं, प्रियंका के साथ जो है उसने पोस्टर गर्ल बनी थी, उसको भी बीजेपी ने यहाँ महिला आयोग के सदस्य बनाया है। तो जाहिर तौर पर एक तरफ अपर्णा यादव को ओबलाइज भी किया गया है, उनकी शख्सियत के अकॉर्डिंग उनको जो है पोर्टफोलियो, उनको दायित्व भी दिया गया है। और दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि इसके जरिए समाजवादियों का मुंह भी बंद किया गया है। जहां समाजवादी कह रहे थे कि आप जो है ये सिर्फ झुंझुना पकड़ा दिया गया है, अपर्णा यादव को ये लोग यूज कर रहे हैं और बाकी इसका कोई भी उपयोग नहीं करना उन्हें।
ऐसे में एक सवाल ये बनता है, जिस तरीके से अपर्णा यादव ने कितनी बार ये भी बोला है कि जो परिवार के लोग हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं मुलायम सिंह यादव की छोटी बहू है, इसे वो भी नहीं नकार सकती हैं और जीवन भर इस चीज़ के साथ उन्हें रहना होगा। अखिलेश यादव उनके रिश्ते में जेठ लगते हैं। अखिलेश यादव रेप को लेकर एक तरीके से जब मुलायम सिंह यादव ने 2012 में बयान दिया था कि लड़के हैं, लड़कों से तो गलतियां हो जाती हैं निर्भया के समय में, तो और उसके बाद इस वक्त जिस तरीके से रेप की दो दो उन्हीं के पार्टी के नेताओं के ऊपर गंभीर आरोप लगे हैं और अखिलेश यादव ने आज भी डीएनए को लेकर अजीबोगरीब ट्वीट कर दिया कि डीएनए की फुल फॉर्म समझिए, आपको नहीं पता है, और अब उपाध्यक्ष अपर्णा यादव रहेंगी। तो अब अपर्णा यादव अखिलेश यादव पर आपको लगता है कि वो हमलावर होंगी महिला सुरक्षा को लेकर?
बिल्कुल, बड़ा दिलचस्प है। यही सबसे बड़ी चीज है कि पूरी समाजवादी कहीं ना कहीं महिलाओं के साथ हो रहे उत्पीड़न या दुराचार के मामलों पर घिरी हुई है, चाहे वो नवाब सिंह हो, चाहे वो आपका अयोध्या का प्रकरण हो, एक के बाद एक ऐसे प्रकरण आ रहे हैं जिसमें समाजवादी पार्टी के नेता इस तरह की घटनाओं में इन्वॉल्व बताए जा रहे हैं, निकल के सामने आ रहे हैं। उस वक्त महिला आयोग की उपाध्यक्ष बन करके अब अपर्णा यादव का रुख क्या रहता है, ये बेहद दिलचस्प होगा। और खास करके जिस तरह के बयान आ रहे हैं, इस तरह के बयानों में महिलाओं के सम्मान को भी ठेस पहुंचती, जिस तरह के बयान डीएनए को लेकर के या अलग-अलग तरीके से बयान अखिलेश यादव दे रहे हैं, तो क्या काउंटर अपर्णा यादव की तरफ से आता है अखिलेश यादव को लेकर, यह बेहद दिलचस्प होगा। और देखिए, इससे पहले भी यूं तो व्यक्तिगत आक्षेप से अपर्णा यादव ने हमेशा गुरेज किया है। बीजेपी जो सोच रही थी कि अपर्णा सीधे तौर पर डिंपल या अखिलेश पर अटैक करेंगे, तो उस पर उन्होंने गुरेज किया है। लेकिन इसके साथ ही चाहे वो समाजवादी पार्टी की बात हो या विपक्ष की कहीं की भी बात हो, उन्होंने मुखरता के साथ अपनी आवाज़ जरूर उठाई है। तो इसमें कोई शक नहीं है कि अपर्णा यादव को तो अब, अब वो पोर्टफोलियो मिल गया है, अब वो उस महकमे में पहुंच गई हैं जिसका काम है महिला हितों की आवाज़ उठाना। ऐसे में मुझे लगता है अब अपर्णा यादव और एग्रेसिव होकर समाजवादी पार्टी पर हमला करती हुई नजर आएंगी और बेहद दिलचस्प होगा देखना।
आ, देखा जाए जिस तरह से यूपी में लगातार रेप के मामले सामने आ रहे हैं और कुछ ऐसे भी मामले सामने आए जिसमें सपा के नेताओं का नाम जुड़ा हुआ आ, समझ आ, समझ में आया, लेकिन क्या अब ऐसे में क्या लगता है कि विधानसभा चुनाव में इसका कुछ असर देखने को मिलने वाला है?
देखिए, राजनीतिक लिहाज से देखिए तो हर एक मुद्दे का राजनीति में असर होता है। आप सोचिए, जिस मिल्कीपुर की बात कर रहे हैं, मिल्कीपुर में उपचुनाव होना है और वहीं से जो है अयोध्या से ही जो है आपका समाजवादी पार्टी का एक अगर शख्स जो है बलात्कार के केस में पाया जाता है, वहाँ का जो सांसद है उसको शेल्टर करता हुआ नजर आता है, उसकी पूरी पार्टी आ, उसको प्रोटेक्ट करती हुई नजर आती है। कन्नौज की अगर बात करें, आप सोचिए नवाब सिंह जो कभी अखिलेश यादव के बेहद खास रहे, पारिवारिक तौर पे सदस्य के तौर पर रहे, मिनी मुख्यमंत्री कहे जाते थे, अगर उनका नाम आरोप आ रहा है। अभी आ, कल जो है मैनपुरी योगी आदित्यनाथ गए, वहाँ से उन्होंने अटैक किया कि दरअसल जो नवाब का डीएनए है यही समाजवादी पार्टी का डीएनए है, वो चरित्र है। तो जाहिर तौर पर उसका राजनीतिक इस्तेमाल हो रहा है, तो राजनीतिक नफे नुकसान की तो बात आएगी ना। जब महिला सम्मान की बात आएगी, महिलाओं के हितों की रक्षा की बात आएगी, तो प्रतिबद्धता के साथ अगर योगी आदित्यनाथ कहते हैं कि महिलाओं के हितों के साथ खिलवाड़ नहीं होने देंगे, तो उसका पॉलिटिकल माइलेज उनको मिलेगा।
और ये भी हो सकता है कि जिस तरीके से अखिलेश यादव लगातार करें, समाजवादी पार्टी के नेताओं को ट्रैप किया जा रहा है, तो डिसएडवांटेज भी मिल सकता है। तो राजनीति नफा नुकसान की संभावना तो हमेशा बनी है।
अच्छा, जिस तरीके से 10 सीटों पर उपचुनाव होने हैं, ऐसे में 5 सीट, सीटें सपा के पास थी, 4 बीजेपी के पास थी और एक जो थी वो रालोद के पास थी। तो क्या लगता है इस उपचुनाव में, क्योंकि योगी आदित्यनाथ की एक तरीके से प्रतिष्ठा ही दांव पर लगी है, क्योंकि दो लड़कों ने यूपी के लोकसभा चुनाव में जो कमाल किया है उसे बीजेपी भी मान रही है कि वाकई में इस तरीके से उन्होंने नहीं सोचा था कि यूपी में उनकी कम सीटें आएंगी आएंगी, लेकिन अखिलेश और राहुल की जोड़ी कुछ ऐसा कमाल कर पाएगी। और ऐसे में अब क्या लगता है कि उपचुनाव में फिर से ये जोड़ी कमाल करेगी या फिर बाबा कुछ कमाल करेंगे?
देखिए, ये तो उपचुनाव के नतीजे तय करेंगे, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि राजनीति जिस परसेप्शन पर चलती है, आप योगी आदित्यनाथ को आप अगर देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि योगी आदित्यनाथ केवल एक स्ट्रांग डिसीजन लेने वाले मुख्यमंत्री ही नहीं है, बल्कि योगी आदित्यनाथ एक ऐसा टफ कैरेक्टर है जो हमेशा जो है चैलेंजेज को एक्सेप्ट करता है। योगी आदित्यनाथ ने उन दो सीटों को चुना जहां पर लगातार समाजवादी पार्टी का कब्जा था, जहां पर कभी बीजेपी जीती नहीं है, उन्हें चुना है। और उसके बाद 10 सीटों की कमान तो उनके पास है ही है, लेकिन वो दो सीटों के प्रभारी भी हैं इसके साथ। तो अब जिस तरीके से पहले दिन से वो समाजवादी पार्टी पर एग्रेसिवली अटैक कर रहे हैं, जिस तरीके चाहे वो आपके रेप के मामलों को लेकर के हो, लॉ एंड ऑर्डर के मामलों को लेकर के हो, या फिर जो है सनातन को टिप्पणी करने को लेकर के, इस तरह के तमाम मुद्दे हैं। बटेंगे तो कटेंगे, ये जो आ, आ, उन्होंने एक स्लोगन दिया, लोगों को समझाने की कोशिश की, सनातनियों को यूनाइट करने की कोशिश की, आप बलात्कारियों का डीएनए आप बता रहे हैं, तो ये जो एग्रेसिवली स्टेटमेंट हैं ये बता रहे हैं कि योगी आदित्यनाथ ने इन 10 सीटों की कमान अपने हाथों में ली है। और जाहिर तौर पर एक बात मान के चलिएगा कि योगी आदित्यनाथ गेम चेंजर है। योगी आदित्यनाथ एक ऐसी शख्सियत है जो कोई नहीं कर सकता वो वो कर सकते हैं, क्योंकि उनके चेहरे पर वो जो बोलते हैं लोग उस पर यकीन करते हैं। अब वो यकीन वोटों में कितना कन्वर्ट हो पाएगा, और खास करके सपा डोमिनेटिंग जो सीट्स हैं वहां पर बीजेपी क्या कुछ करिश्मा कर पाएगी, ये देखने वाली बात होगी।
उपचुनाव की जो 10 सीटें हैं यूपी में उसको लेकर बातचीत की और यहाँ पर जिस तरीके से cm yogiadityanath हिंदुत्व का जिस तरीके से आक्रामक रूप से वो दिख रहे हैं और अखिलेश यादव है जो जातीय जनगणना को लेकर बात कर रहे हैं, महिला सुरक्षा बड़ा मुद्दा है, वहीं पे बुलडोजर को लेकर, डीएनए को लेकर तमाम वो बड़े मुद्दे हैं जो उपचुनाव में आपको और हमें देखने को मिलने वाला है। ऐसे में मायावती किस तरीके से खुद को फ्रेम करती हैं उपचुनाव में, ये भी अपने आप में एक बड़ा सवाल होगा और देखना दिलचस्प होगा कि इन 10 विधानसभा की सीटों के उपचुनाव में cm yogiadityanath क्या कमाल कर पाते हैं या फिर दो लड़कों की जोड़ी फिर से कमाल करती है।